कमेटी की रिपोर्ट पर। हरियाणा में सीबीटी के बाद सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट हो रहा था, वो भी लीक हो गया। तो आप ये कहिए कि ओएमआर ही लीक नहीं होता, सीबीटी भी लीक हो सकता है, ये पहली बात है। लेकिन इस चिंता के बीच दीपक सानन कमेटी की ने जो पर्सनल डिपार्टमेंट है उनको एक नई डेडलाइन दी है कि वो दिवाली से पहले अपनी रिपोर्ट दे देंगे। और ये बात हालांकि हमने आपको पहले बताई भी थी, अखबार में छपी भी थी। और दिवाली से पहले रिपोर्ट आएगी तो आगे कितना टाइम लगेगा वो भी देखने वाली बात है। फिलहाल अगली कैबिनेट या फिर मुख्यमंत्री की वापसी का इंतजार है, उसके बाद जो अगला सारा प्रोसेस शुरू होगा। जब तक दीपक सानन कमेटी की रिपोर्ट नहीं आती तब तक राज्य चयन आयोग में चाहे चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर लगाया हो चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर लगाया हो, कोई ज़्यादा प्रोग्रेस वहाँ हो नहीं सकती। और इसीलिए इस कमेटी की रिपोर्ट का इंतज़ार है। लेटेस्ट डेडलाइन जो दी गई है वो दिवाली से पहले की दी गई है, नवंबर महीने में ही। हालांकि तब तक आ पाती है कि नहीं उसके लिए थोड़ा सा अभी और इंतज़ार करने की ज़रूरत है।
कर्मचारी महासंघ के जो अध्यक्ष हैं उनसे हमारी बातचीत हुई है। उन्होंने ये कहा है कि अभी फिलहाल सीएम का खराब स्वास्थ्य है जिसके चलते बैठक नहीं हो पाई है और उनका भी ये कहना था कि हम ऐसे मौके पर बिल्कुल भी जो है वो हड़ताल आगे नहीं करेंगे और लगातार जिस प्रकार से अभी हम काम कर रहे हैं इसी तरीके से काम करते रहेंगे। जब सीएम पूर्ण स्वस्थ हो जाएंगे और जब मंत्री वापसी आएंगे उसके बाद जो उनकी मुख्य डिमांड है कि विभाग में मर्ज किया जाए, पंचायती राज के जितने भी कर्मचारी है आप कह सकते हैं, हालांकि इनको अभी कैडर नहीं मिला, इनको मर्ज नहीं किया गया है, पंचायती राज में काम जरूर कर रहे हैं लेकिन इनको मर्ज नहीं किया है जो ये जिला परिषद कैडर के कर्मचारी है। इनका यही कहना है कि हमें जल्द से जल्द मर्ज किया जाए क्योंकि जो अन्य कर्मचारी है उनको।
तो वो है वन मित्र भर्ती को लेकर। देखिए, वन मित्र भर्ती को लेकर क्योंकि दो हज़ार इकसठ पदों पर भर्ती होनी है, कैबिनेट से अप्रूवल हो गई है और अब सिर्फ इंतजार है पोस्टों के एडवर्टाइज होने का। फॉरेस्ट इसकी प्रोसेस में लगा हुआ है और फॉरेस्ट गार्ड अलग से भर्ती होने हैं, वन मित्र अलग से भर्ती होने हैं। फॉरेस्ट गार्ड तो फॉरेस्ट की अपनी एक सेट प्रक्रिया है, वन मित्र के लिए एसडीएम की कमेटी होगी। और शिमला में 314, मंडी में 309, धर्मशाला में दो सौ उनतालीस, ये तीन बड़े जो सेगमेंट हैं जिनमें सबसे ज़्यादा भर्ती है, बाकियों में कम है। और 30 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ भी इसमें पूरी करनी होगी, ये भी एक जो ग्राउंड भी इसमें बीच में होगा, तो वो सारी चीज़ें हैं। लेकिन जैसे ही, क्योंकि अभी चीज़ें फाइनलाइज हो रही हैं, जैसे ही फाइनल हो जाती हैं उसके बाद हम इसकी अपडेट आपके साथ, इसके जो पॉइंट्स हैं वो आपके साथ साझा करेंगे कि जो ये शेड्यूल है वो किस तरह से और कब से फॉरेस्ट जो है वो लागू करने जा रहा है। ठाकुर NTT के बारे में पूछ रहे हैं, लेकिन आपको पता है NTT को लेकर अभी भी कोई अपडेट हमारे सामने इसलिए नहीं है क्योंकि NTT को लेकर अगली कैबिनेट में जाने से पहले जो एक बार बैठक हुई है, एक बैठक अभी हुई है आंगनबाड़ी को लेकर, लेकिन जो दूसरी मामला है इसमें चाहे वो एक साल का डिप्लोमा है चाहे डीईसीई का है, उसमें कुछ प्रोग्रेस चल रही है। आज भी हमने दो तीन मामले इसमें बात की है, लेकिन इसकी हम एक नई अपडेट आपके सामने बहुत जल्दी रखेंगे। लेकिन अभी वो प्रोसेस डिस्कशन का है, तो इस प्रोसेस को निकलने देते हैं, उसके बाद इसकी जानकारी आपको ज़रूर देंगे। Shastri भर्ती में विवाद लगातार चल रहा है। एक तरफ जो शिक्षा मंत्री ने ये कह दिया था कि ये जो प्रेजेंट रूल हैं इनको लॉ को एक बार फिर से वेटिंग के लिए भेज रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो Shastri संस्कृत महाविद्यालय प्राध्यापक संघ है, इस संघ ने ये डिमांड की है राज्य सरकार से कि Shastri भर्ती के लिए केवल Shastri उपाधि धारक ही पात्र किए जाएं, बीए संस्कृत और एमए संस्कृत वगैरह उसमें ना लिया जाए और NCTE की गाइडलाइन के अनुसार जो सुधार किया जाना अपेक्षित है उसके लिए एक कमेटी बनाई जाए जिसमें विशेषज्ञ के रूप में विशेषाधिकारी संस्कृत संस्कृत महाविद्यालय के प्राचार्य, आचार्य इत्यादियों को शामिल किया जाए। उसके बाद सरकार इसमें फैसला ले और इसको इमीडिएट लागू ना करें। राजकीय संस्कृत शिक्षक परिषद के अध्यक्ष मनोज शैल और बेरोजगार Shastri संघ के अध्यक्ष आचार्य लेखराज शर्मा ने ये डिमांड की है और अध्यक्ष जो हैं इनके संस्कृत महाविद्यालय प्राध्यापक संघ के डॉक्टर मुकेश शर्मा, इनकी तरफ से ये डिमांड आई है। अब इसमें भर्ती को लेकर अभी चेंज तो कुछ हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आ, राज्य सरकार इस बारे में क्या सोच रही है वो प्रतिक्रिया आने के बाद हम इसकी अपडेट। इसके बाद आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर की जो नियुक्ति होनी है 145 या 142 के आसपास जो पद अभी लोक सेवा आयोग से गए थे, इन पर नियुक्ति से पहले एक दिक्कत ये आ गई है कि इनमें से बहुत से जो लोग हैं वो अभी पीजी कर रहे हैं और पीजी करने वालों को सरकार एक्सटेंशन या टाइम एक्स्ट्रा दे या नहीं दे, ये एक देखने वाली बात है। पहली बात ये कि ज्वाइनिंग अगर वो करेंगे पहले तो बाद में फिर टाइम नहीं मिलेगा, इसलिए अभी उनको रिलैक्सेशन कितना देना है, क्योंकि पीजी में तो टाइम लगता है ज़्यादा, छः महीने से ज़्यादा अदरवाइज ज्वाइनिंग पीरियड में टाइम दिया नहीं जाता। तो एक बात यह है, अभी तक 20 से 22 जो इस तरह के डॉक्टर हैं जो सिलेक्ट हुए हैं वो पीजी कर रहे हैं और पीजी भी छोड़ नहीं सकते, इधर इस चांस को भी छोड़ नहीं सकते। आयुर्वेद विभाग में डॉक्टरों की भर्ती लंबे समय बाद हुई है ये, और अब इस भर्ती के बाद जो पोस्टें हैं लगभग फोर्टी, नाइन्टी सिक्स परसेंट तक भर जाएंगी और उसके बाद फिर अगली भर्ती कई साल तक आएगी नहीं, तो ये भी एक एक चांस है। जो TGT भर्ती नियम क्यों बदलने वाले हैं देर सवेर, ये इसलिए क्योंकि हमने आपको परसों बताया था कि एक पिटीशन दायर हुई है हाई कोर्ट में, एक पिटिशनर है मोहित ठाकुर, और इन्होंने ये तर्क दिया है कि उनके पास जो है उनके पास जो डिग्री है उसके मुताबिक उनके पास दो साल का जो एलिमेंट्री एजुकेशन का डिप्लोमा है और बीए पास हैं वो, तो जो NCTE की 2010 और 2011 की एक नोटिफिकेशन है उसके मुताबिक वो एलिजिबल हैं, लेकिन हिमाचल सरकार के जो रूल्स हैं TGT के उसमें उनको शामिल नहीं किया गया है। दूसरा उन्होंने किया था कि जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए नोटिफिकेशन हुई है जिसको 30 अक्टूबर 2023 एजुकेशन बोर्ड ने लास्ट डेट रखी थी, उस नोटिफिकेशन में टेट करने के लिए उनको एलिजिबल नहीं घोषित किया गया है, तो उनका जो राइट है वो उसमें मारा जा रहा है। तो इसीलिए 30 अक्टूबर की डेट के कारण ही ये मैटर ऑफ अर्जेंसी में आया और वेकेशन जज के सामने लगा। आज से हाई कोर्ट खुल गए हैं वेकेशन वेकेशन के बाद, तो अब इसमें राज्य सरकार से भी रिप्लाई मांगा था हाई कोर्ट ने और आज ये केस हाई कोर्ट में लगना था। लगने के बाद की अपडेट अभी नहीं आई है, लेकिन जो राज्य सरकार ने इसमें रिप्लाई दिया है वो महत्वपूर्ण है। फिलहाल राज्य सरकार ने ये कहा है कि जहां तक पिटिशनर ने टेट की एलिजिबिलिटी को लेकर, यानी कि खुद आवेदन करने को लेकर जो सवाल उठाए हैं, अगर इनको रोल नंबर जारी कर दिया जाए या इनको परमिशन दे दी जाए टेट में अप्लाई करने की, तो हमें कोई आपत्ति नहीं है। ये राज्य सरकार की तरफ से शिक्षा विभाग ने हाई कोर्ट को लिख के दिया है। और जहां तक बात छठी से आठवीं में जो ये बीए प्लस एलिमेंट्री एजुकेशन के डिप्लोमा की बात है, इस पर अभी राज्य सरकार साइलेंट है। शिक्षा विभाग ने अपने रिप्लाई में इस पर अभी साइलेंस रखी है, क्योंकि जो पिटिशनर है उसके पास टेट का सर्टिफिकेट नहीं है, तो अभी इमीडिएटली कोई रिस्क नहीं है उस तरह का कि ये केस जो है और बैच वाइज भर्तियों को उलझा दे। लेकिन एक बात जरूर है कि आने वाले दिनों में, क्योंकि जो जेबीटी वर्सेस बीएड केस अभी सेटल हुआ है जोधपुर हाई कोर्ट से आ, सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें हिमाचल भी पार्टी था, उस केस में आ, सुप्रीम कोर्ट में ने भी कैटेगोरिकली कहा है कि भर्ती नियमों के मामले में जो मैंडेट है वो एनसीटीई के पास है, इसीलिए अगर एनसीटीई ने कुछ अमेंडमेंट कर दी है तो उसको हिमाचल में लागू करना राज्य सरकार के लिए बाध्यता है। और इसीलिए अगर जो BA plus elementary education diploma अगर वैलिड है तो हिमाचल में भी देर सवेर करना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल इस पे राज्य सरकार ने साइलेंस।